वील्चेयर पर कोई और नहीं बलकी पंजाब के पूर्व डिप्टी सीम सुखवीर सिंग बादल बैठे हुए हैं सुखवीर सिंग बादल ने नीले रंग के कपड़े पहने हैं उनके दाहिने हाथ में एक बर्चा है जुसे भाले के नाम से भी जाना जाता है दरसल सुक्वीर सिंग बादल ने सेवादारों का परिधान पहन रखा है उनके गले में एक तक्ती लटकी हुई है जुसमें लेखा है हम अपराधी हैं आप बक्षने वाले हुए सुक्वीर सिंग बादल को सजा सुनाई गई है और वो अमरत सर के सुणन मंदर परिसर में सेवादार बने है यानि वो मुख्य प्रवेश द्वार पर फहरेदारी करके अपनी सजा भुगत रहे हैं सुक्वीर सिंग बादल के दाहिने पैर में चोट लगी है और प्लास्टर होने की वज़े से वो वीलचेयर पर बैठे हुए है एक तरफ सुक्वीर सिंग बादल वीलचेयर पर बैठ कर पहरेदारी कर रहे हैं तो उनसे थोड़ी दूर पर पूर्व सांसद और अकाली सरकार में पूर्व मंत्री सुक्वीर सिंग धीन्डसा भी सेवादार बने हुए थे क्योंकि उन्हें भी सिखो की सर्वोच संस्था श्रीयकाल तक साहिब ने सजा सुनाई थी सुक्वीर सिंग बादल और सुक्रेव सिंग धीन्डसा को सुभा एक घंटा नौ से दस बजे तक सेवा करने का आदेश दिया गया था सुक्वीर बादल को सौचाले साफ करने की सजा भी सुनाई गई थी लेकिन पैर में फ्लास्टर होने की वजह से उन्हें सजा से छूट दी गई लेकिन उनके साथ अकाली दल के जिन नेताओं को सौचाले साफ करने की सजा मिली थी वो सब उसे पूरा करते हुए दिखाई दिये सुकबीर बादल को सौचाले साफ करने की ड्यूटी से छूट तो मिल गई लेकिन मुख्य द्वार पर पहरेदारी की सेवा के बाद उन्हें सामुदाइक रसोई में जाकर जूटे बर्तन की सफाई में सेवा देनी थी इसको बाद एना ने एक कंटा लंगर मेंच जाके ते संकत पे पांडे माले ने जाकर जो सेवा लगाई गई है जो तंखाल लगई है वो पूरी करिंग क्योंकि अकाल तक जो सहस्ता है वो हमारे में भी सरकाई इतना ही नहीं सुखवीर सिंग बादल की सरकार में मंत्री रहे बड़े बड़े चेहरों ने सामुदाइक रसोई में जूटे बर्तन साफ करके अपनी सजा भुग दी इन तस्वीरों बिलकुल बीच में बिक्रम सिंग मजीठिया दिखाई दे रहे हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि जब पंजाब में शिरोमणी अकाली दल की सरकार थी तो उनके इशारे पर ही तवाम बड़े फैसले लिये जाते दे बिक्रम सिंग मजीठिया जो पूर्व केंद्रिय मंत्री, हरसिमरत कौर के भाई और पूर्व डिप्टी सीम सुखवीर सिंग बादल के साले हैं कहा जाता है कि पंजाब में अकाली दल की सरकार के वक्त पूरे सूबे में सिर्फ बिक्रम सिंग मजीठिया के नाम की तूती बोलती थी। दरस श्री अकाल तक्त साहिब ने सुखवीर बादल और उनकी पार्टी के नेताओं पर 2007 से लेकर 2017 तक अकाली दल सरकार के वक्त धार्मिक गल्तियों पर सजा सुनाई है। for exclusive and insightful videos subscribe to our new channel ABP LIVE PRIMIO